हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं सिप्ला लिमिटेड इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स ऑफ रिजल्ट्स में करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में five thousand eight hundred seventy three point ninety three crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम कम हुई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade and अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर four thousand nine hundred forty six point one four crore rupees का देखने को मिल जाता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम में उतार चढ़ाव है, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी उतार चढ़ाव भरे देखने को मिलता है। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखने को मिल जाता है five hundred twenty one point fifty one crore rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर नेट प्रॉफिट कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में एक अच्छा उछाल देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो सिक्स पॉइंट फाइव वन रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर अर्निंग पर शेयर में गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपेरिजन में ईपीएस है वो बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी का जो ओवरऑल रिजल्ट है सिप्ला का, वो एक डिसेंट रिजल्ट कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है। एक्सपेक्टेशन के मुताबिक ही कंपनी ने परफॉर्मेंस किया है, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी ने अच्छा यहाँ पर डिविडेंड भी अनाउंसमेंट किया है। Eight point five rupees पर शेयर का ये कंपनी डिविडेंड देती हुई नजर आ जाएगी, जिसकी record date and ex date यहाँ पर आने वाले एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर कंपनी बता देगी। और ये यहाँ पर से जो डिविडेंड का record date and ex date है वो यहाँ पर एक चीज़ याद रखना, कंपनी एनुअल जनरल मीटिंग में record date and ex date तो बताएगी, पर ये डिविडेंड आप लोगों के बैंक अकाउंट में पे कर दिया जाएगा एनुअल जनरल मीटिंग के तीस दिन के बाद ही, ठीक है। तो जो आप लोग इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो, सलाह तो यही है कि भाई आप लोग इन्वेस्टमेंट को लॉन्ग टर्म के लिए कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो कर सकते हो। बाकी यार शॉर्ट टर्म में इस कंपनी के शेयर में कोई बहुत बड़ी तेजी की एक्सपेक्टेशन मत रखना, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.